VK Mishra present. हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
रक्ताम्बुजाशनम शेष गुणैक सिंधुम भानु समस्त जगता मधिपम भजामि पद्मद्वया भयवरान दधतम कराब्जय माणिक्य मौलिमरुणांग रुचिम त्रिनेत्रम। जय श्री सूर्यदेव, जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आइए आज जानते हैं achla saptami में किस प्रकार से भगवान सूर्य देव की आराधना और उपासना करें। भगवान सूर्यदेव हर प्रकार के रोगों का नाश करने वाले हैं। शारीरिक विकार भगवान की दया से समाप्त हो जाते हैं। हर वर्ष माघ माह की शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को achla saptami का व्रत किया जाता है। इसे सूर्य सप्तमी रथ, आरोग्य सप्तमी, सूर्य रथ सप्तमी आदि नामों से भी जाना जाता है। अगर यह सप्तमी रविवार के दिन आती तो इसे अचला भानु सप्तमी के नाम से जाना जाता। पौराणिक शास्त्रों के अनुसार भगवान सूर्य ने इसी दिन सारे जगत को अपने प्रकाश से अलौकिक किया था, इसलिए इस सप्तमी को सूर्य जयंती के रूप में मनाया जाता है। achla saptami के दिन जो भी श्रद्धालु, जो भी भक्त भगवान सूर्य देव की आराधना और उपासना करते हैं, उनके सारे दुख और कष्ट दूर होते हैं और भगवान सूर्य की कृपा से उन्हें स्वस्थ शरीर की प्राप्ति होती है और हर प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है। वैसे तो माघ माह का एक अपना ही महत्व है। माघ माह में खास करके गंगा स्नान का विशेष महत्व होता है। माघ माह में achla saptami पड़ने के कारण इस तिथि का अत्यधिक महत्व हो जाता है। इस दिन खास करके विशेष करके गंगा स्नान कर भगवान सूर्य देव को अर्घ देने का बड़ा ही महत्व होता है। इस दिन जो भी श्रद्धालु गंगा स्नान करते हैं, तीर्थों में जाकर के स्नान करते हैं, उन्हें भगवान सूर्य की असीम कृपा प्राप्त होती है। भगवान सूर्य हर प्रकार के सुखों को प्रदान करने वाले हैं। इस दिन विशेष करके ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके अपने सभी नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर के गंगा नदी गंगा नदी अगर ना जा पाए तो कम से कम घर के जल में ही थोड़ा सा गंगा जल मिला करके स्नान करें। स्नान करने के बाद शुद्ध वस्त्र धारण करें। उसके बाद भगवान सूर्य देव की आराधना करें। भगवान सूर्य देव को विशेष करके इस दिन अर्घ प्रदान करें। अर्घ में लाल चंदन और सफेद पुष्प डाल करके इस दिन भगवान सूर्य देव को अर्घ प्रदान करें। भगवान सूर्य देव को अर्घ प्रदान करने का मंत्र, अगर आप इस मंत्र के द्वारा भगवान सूर्य देव को अर्घ प्रदान करें तो यह बहुत ही लाभकारी होगा। मंत्र ओम एहि सूर्य सहस्त्रांशु तेजो राशि जगतपते अनुकंपमान भक्त्या ग्रहणा अर्घ दिवाकर। इस मंत्र के द्वारा भगवान सूर्य देव को अर्घ प्रदान करें। नहीं तो ओम घृणे सूर्याय नमः, इस मंत्र के द्वारा भगवान सूर्य देव को अवश्य ही अर्घ प्रदान करें। भगवान इससे अति प्रसन्न होते हैं। भगवान सूर्य ही एक ऐसे देव है जो पृथ्वी पे साक्षात देवता रूप में माने जाते हैं। भगवान सूर्य देव की कृपा से समस्त सृष्टि में ऊर्जा का संचार होता है। भगवान सूर्य की कृपा से समस्त जीव जंतु वनस्पति आदि ऊर्जा प्राप्त करते हैं। भगवान सूर्य देव अंधेरे को दूर करने वाले हैं। इस दिन जो भी व्रती अचला सप्तमी का व्रत करते हैं उनको दिन भर उपवास रहना चाहिए। इस दिन नमक का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें, नमक इस दिन ना खाए। अगले दिन जाकर के सुबह में स्नान करके भगवान सूर्य देव को अर्घ देने के बाद ही आप नमक खा सकते हैं। विशेष करके अगर achla saptami के दिन नमक ना खाए तो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद और लाभकारी होगा। भगवान सूर्य देव की कृपा से मनुष्य को कभी भी रोगों का सामना नहीं करना पड़ सकता है अगर भगवान सूर्य देव की सच्ची श्रद्धा से उपासना और आराधना की जाए। भगवान सूर्य हर प्रकार के रोगों को दूर करने वाले हैं। इस दिन भगवान सूर्य को अर्घ देने के बाद उनको अक्षत, चंदन, पुष्प भगवान को समर्पित करें। उसके बाद भगवान को धूप और दीप दिखाए। भगवान सूर्य देव के नाम से नैवेद्य अर्पण करे उनको। उसके बाद भगवान सूर्य देव की आरती करे और इस दिन विशेष करके गरीबों को भोजन कराए, ब्राह्मणों को भोजन कराए, ब्राह्मणों को दान दक्षिणा दे तो यह बहुत ही लाभकारी होगा। हर व्रत का, हर पूजा का अपना अपना महत्व होता है। माघ में स्नान करे और भगवान सूर्य देव को अर्घ प्रदान करे तो यह बहुत ही लाभकारी होगा। इस बार achla saptami का व्रत 19 फरवरी 2021 दिन शुक्रवार को किया जाएगा। अचला सप्तमी तिथि प्रारंभ समय 18 फरवरी 2021 सुबह आठ बजकर बीस मिनट और अचला सप्तमी तिथि की समाप्ति होगी 19 फरवरी 2021 सुबह दस बजकर उनसठ मिनट पे।
इस दिन विशेषकर भगवान सूर्य देव की आराधना उपासना करें तो यह बहुत ही लाभकारी होगा। इस दिन अपने मन में क्रोध बिल्कुल भी ना लाए, अपने से बड़ों का आदर सम्मान करे, महिलाओं का सदा ही सम्मान करे। महिलाओं का जो भी व्यक्ति सदा सम्मान करते हैं उनसे माता लक्ष्मी प्रसन्न रहती हैं और उनके घर में धन यश वैभव की कभी कमी नहीं होती। तो महिलाओं का कभी भी अपमान ना करे, अपने से बड़ों का आदर सम्मान करते रहे, बच्चों को प्यार दुलार दे, अपने मन में क्रोध ईर्ष्या का भाव बिल्कुल भी ना लाए। क्रोध, अहम, घमंड व्यक्ति को हर प्रकार से नष्ट करने की क्षमता रखता है, इसलिए क्रोध को दबा करके रखें। अपने मुंह से किसी को अपशब्द ना कहें तो यह बहुत ही लाभकारी होगा। इस दिन भगवान सूर्य देव की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए भगवान सूर्य देव के स्तोत्र आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करे, श्रवण करे तो यह बहुत ही लाभकारी होगा। तो आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करते रहने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों तथा दोस्तों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।